तील औरेंज लुक वाली एडिटिंग और वो भी सिरफ चार स्टेप्स में हैं तो हेलो फेंज क्या हाल चाल गैस सबसे पहले हम अपनी फोटो को शेर पे क्लिक करेंगे and add to light room अब यहां से हम light room को open करते हैं all photos and यहां से अपनी फोटो को हम कर लेते हैं choose तो गैस अब स्टार्ट करते हैं अपने पहले स्टेप से जो है light adjustment बहुत यसान स्टेप है सबसे पहले यहां पर यह सूरज का बटन होता है light का इसके उपर हम जाएंगे and यहां से सबसे पहले हैं exposure जैसे अप फोटो हमारी देख सकते हैं सबसे थोड़ी सी light कम है तो हम इसमें exposure थोड़ी सा बढ़ा देते हैं करीब 15 next है contrast तो contrast भी हम add on करेंगे इसको बढ़ाएंगे लेकिन थोड़ा सा मतलब 25 के करीब बस इतना ठीक है next है highlights तो highlights जैसे आप गैस देख सकते हैं फोटो में जो पीछे से light आ रही है sky का जो part पीछे वाला यह वाला यहां पर बहुत ज़्यादा highlights आ रही है तो हम highlights को कम कर देंगे योगी light बहुत ही ज़्यादा पीछे से आ रही है यह देखिए जो पेड़ की टहनिया थी ज़्यादा dark आ रहे है उसमें detailing बहुत कम है तो इस details को निकालने के लिए हमें shadows को बढ़ाना बढ़ेगा आप देखिए shadows को मैं बढ़ाऊंगा तो detail देखना बालों की यह देखिए बालो में light आगी यह पहले नहीं थी अब आगी इसलिए हम shadows को बढ़ा देते हैं करीबन 70 फोट दिखिए पहले से बेटर हो रही है नाइस इसके बाद है whites whites हम हलका से कम करेंगे माइनस 10 कर देते है बस तो यह हमारा पहला step होगी है done हमने light अच्छी तरीके से adjust कर दे अब चलते हैं हमारे second step की तरफ जो है color adjustment उसके लिए हम जाएंगे यहां से color tab ही next वाले इससे बहुत इसान है यहां पर भी तो सबसे पहले हमारे बास है temperature and tint तो temperature को थोटा सा बढ़ा देते हैं ताकि warm tone आए and tint को थोटा सा कम कर देंगे जैसे temperature कम कर देते हैं 4 and tint को minus 4 simple इसके बाद है vibrance जैसे मैं vibrance को बढ़ाता हूँ इसको हम 100 कर देते हैं मुझे पता थोटे से जादा होगे लेकिन अब ही इसको adjust करेंगे कोई भी इसके बाद जो saturation है ना वो हम कम कर देंगे इसको saturation को हम minus 5 कर देते हैं इसके बाद हम उपर से mix के अंदर जाएंगे यान main controlling जो colors की होती है वो mix के अंदर बहुत ही बड़ी आ तरीके से हो जाती है यसे ये last में हमारे पास यहाँ पर यह color है purple तो purple को हम select करेंगे और इसकी जो saturation है वो बिल्कुल का minus 100 next है हमारे पास magenta इसकी भी saturation minus 100 तो magenta color के हम saturation minus 100 next है हमारे पास blue color यह बहुत important color है teal and orange look में blue color की बहुत importance है तो सबसे पहले हम जो blue का hue है वो हम कम रखेंगे ये बात आपने हमेशा याद रखनी है कि जब यह आप teal and orange look में काम कर रहे हैं आपने जो blue color का hue है हमेशा ही कम होएगा तो इसको हम कर देते हैं minus 50 तो जो aqua teal style की look होती है न वो देखिए वो आएगी इस से minus 50 hue को कर देते हम न next जो saturation है वो हम बढ़ाएंगे इसको कर देंगे 80 अब जो luminance है वो भी हम बढ़ाएंगे इसको कर देंगे 40 बहुत ही बढ़ी है तो next color हमारे पर से aqua इसको हम नहीं छेड़ते है next है green तो सबसे पहले जो green color का hue है वो हम थोड़ा सा left side में negative के side में लेके जाएंगे ताके थोड़ी सी green में green tone थोड़ी सी कम हो उसमें थोड़ी सी yellow tone जादा आए तो इसके लिए हम green को थोड़ा सा कम करेंगे इसको हम कर देंगे minus 50 ठीक है and next जो इसकी saturation है वो हम बढ़ाएंगे 40 कर देते हैं इसको next है हमारे पास yellow color तो yellow की सबसे पहले तो जो hue है वो हम कम रखेंगे ताकि जो yellow tone है वो orange tone में जादा convert हो ताकि हमारे पास teal and orange लुका सके इसके लिए yellow का जो hue है बिल्कुल कम minus 100 यह दिखिए जो yellow tone सी ही न हमारी वोटा में वो orange हो रही है इसको minus 100 कर दे and next जो इसकी saturation है वो हम कम रखेंगे इसको minus 60 कर देते है बहुत ही बड़ी है and next हमारे पास orange color orange की जो सबसे बहले saturation है वो हम थोड़ी सी कम जैसे minus 20 and जो इसकी luminance है वो हम बढ़ाएंगे उसको हम 50 कर देते है very nice next हमारे पास red color red भी बहुत ही important होता है अब देखिए जैसे यह ice cream की ready side पे खड़ी होई है तो इसमें red color है लेकिन हमारा topic है orange and teal तो orange में इसको लाने के लिए हम इसका hue को बढ़ाना बढ़ेगा तो इसको hue के हम कर देते हैं 70 तो देखिए यह red color की ready अब orange हो रही है very nice next है हमारे पास यहाँ पर इसकी saturation जो हम थोड़ी सी बढ़ाएंगे जैसे 15 के करीब कर देते हैं इसको done तो मारे दो steps होगे done मुचल तो मारे तीसरे step की तरफ जो है effects तो effects के लिए यहाँ पर यह square shape वाला tab होता है इसके अंदर हमारे पास तीन चीज़े है clarity, dehaze और vignette तो clarity हम थोड़ी सी बढ़ाएंगे 10 कर देते हैं इसको next है dehaze dehaze हम कम रखेंगे इसको कर देते हैं minus 5 कर देते है तो थोड़ी सी scene में overall light आ जाती है next है vignette इसको कर देते हैं minus 20 बहुत ही बड़ी है तो हमारे तीन steps होगे अब चलते हैं हमारे fourth step की तरफ जो है split tone अगर आपको पूरी detail में जाना है कि split tone काम कैसे करता है तो उपर i के बटन पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं description में भी link है वैसे तो split tone के अंदर बहुत इसान जीज़ करेंगे तो यहाँ पर highlights का बाट है उसको मुठा कर यहाँ से जो aqua tone है तील tone है उसके अंदर लेकर जाएंगे तो इसमें थोड़ी सी saturation एड़ करते हैंगे बहुत ही बड़ी आप ड़ी आप तो गैस हमारी फोटो रेडिय है तील और औरेंज लुक में मुझे उमीद है आपको यह एडिटिंग अची लेगी होगी तो वीडियो कैसी लेगी मुझे जरूर कॉमेंट करके बताएं और वीडियो में गाईज अगर आपको कुछ अच्छा कुछ नया सीखने को देखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें अपने दोस्तों के साथ फेस्बुक पे वाटसप पे सभी जगे शेयर जरूर करिए और हाँ यहां से सेव भी कर लेते हैं यहां से करते हैं सेव क्योंकि सेव करेंगे तब ही तो इसका धंबने लगाएंगे तो इसको सेव कर दिया और गैस मिलते हैं अगली वीडियो में कर दो इसका दो इसका धंबने लगाएंगे